I wanna take you to a place not very far from here.
नमस्कार दोस्तों, Motivational Banker में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमें आपके लिए JAIIB, DBF और Pre Promotion का वन स्टॉप सॉल्यूशन। फ्रेंड्स, ये वीडियो हम उन मित्रों के लिए बना रहे हैं जो आने वाले समय में Pre Promotion exam देने वाले हैं, यानी स्केल 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, स्केल 5 तक के कैंडिडेट्स के लिए ये सूटेबल वीडियो है। इसके अलावा हमारे जो बैंकर साथी एग्जाम नहीं भी दे रहे हैं, JAIIB CAIIB की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी ये कंटेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, बीच में स्किप ना करें। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन हम लेते हैं। देखिए इसमें किस तरह के क्वेश्चन लिए गए हैं। Under which act the government announced new policy for regulation of content on social media and over the top platform. Over the top platform को क्या कहते हैं? OTT platform. देखिए ओटीटी प्लेटफॉर्म कौन सा है? जैसे आपका नेटफ्लिक्स, ओके, जैसे जी फाइव, जैसे अमेजॉन प्राइम, अमेजॉन प्राइम, ये ओटीटी प्लेटफॉर्म है। अब ओटीटी के लिए सेल्फ क्लासिफिकेशन की 5 कैटेगरीज बनाई गई हैं, जिसमें पहली कैटेगरी है यू, यू यानी यूनिवर्सल, ओके, दूसरी है UA यूनिवर्सल एडल्ट 7 इयर्स, तीसरी है यूए 13 इयर्स, चौथी है यूए 16 इयर्स और पांचवी कैटेगरी है ए यानी एडल्ट। इनको क्लासीफाई करना होगा कंटेंट को कि ये कंटेंट किस कैटेगरी में आ रहा है। अब मैं आपको बता देता हूं ओटीटी से रिलेटेड जितने भी रूल्स हैं, ओके, ये आते हैं आईटी एक्ट 2000 के तहत। मैं आपको आंसर पहले दिखा देता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। ये ओटीटी से रिलेटेड जितने भी रूल्स बनाए गए हैं वो कहाँ आते हैं? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 के अंतर्गत। ओके, इसके अंतर्गत सारे रूल्स फ्रेम किए गए हैं, परंतु इसकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर है, एडमिन जो पावर्स हैं, किस लिए? रेगुलेशंस के लिए, ये आती हैं इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंडर में। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बताया, देखिए ओटीटी प्लेटफॉर्म कौन सा है? Netflix, YouTube, Amazon Prime, Zee five, ये ओटीटी प्लेटफॉर्म है। इसमें सेल्फ क्लासिफिकेशन की 5 कैटेगरी बनाई गई है। पहला है यू यूनिवर्सल, फिर है UA 7 years, UA 13 years, UA 16 years और लास्ट में पांचवी कैटेगरी है ए यानी एडल्ट के लिए कंटेंट है। अभी ओटीटी से रिलेटेड जो भी रूल्स हैं वो आईटी एक्ट 2000 के अंतर्गत फ्रेम किए गए हैं, परंतु इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स जो हैं रेगुलेशंस के लिए वो आती हैं इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंतर्गत। तो ये जानकारी है जो आपको ओटीटी से रिलेटेड याद रखनी है। किसी भी तरह का अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप आसानी से उसका रिप्लाई कर पाएंगे। ओके, चलिए अब लेते हैं हम दूसरा question. Who has been appointed as the deputy governor of RBI for a period of 3 years?
सामने जो आप फोटोग्राफ देख रहे हैं उसको देख के अगर आप पहचान पाएँ तो आप बताइए मुझे ये फोटोग्राफ किस आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का है। देखिए मैं आपको बता देता हूं, पहले मैं नाम बता देता हूं ताकि आपके लिए आसानी हो जाएगी। ये फोटोग्राफ में जो महाशय दिख रहे हैं आपको, उनका नाम है टी रविशंकर। टी रविशंकर साहब को थर्ड मई 2021 से थर्ड मई 2021 से आरबीआई का फोर्थ डेप्यूटी गवर्नर बनाया गया है। आरबीआई में चार डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, आपको पता है। टी रविशंकर साहब किसकी जगह लेंगे? ये लेंगे बीपी कानूनगो की जगह, बीपी कानूनगो। ओके, तो बीपी कानूनगो रिटायर हो गए कब? अप्रैल में। अप्रैल में रिटायर कर गए बीपी कानूनगो, उनकी जगह ले ली टी रविशंकर साहब ने। दूसरे आरबीआई के जो डेप्यूटी गवर्नर हैं उनका नाम है एम राजेश्वर राव। एम राजेश्वर राव, ये हो गए आपके सेकंड आरबीआई गवर्नर। थर्ड हैं Michael D Patra, M D Patra जिनको कहते हैं हम, और चौथे हैं हमारे एम के जैन। यानी ये एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और चौथे हो गए हमारे टी रविशंकर। देखिए टी रविशंकर का जो अपॉइंटमेंट हुआ आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के लिए, वो एक मई को कैबिनेट ने अप्रूव किया और तीन मई से तीन मई थर्ड मई 2021 से ये इफेक्टिव हो गया। मैं आपको टी रविशंकर के बारे में कुछ और जानकारी दे देता हूं। टी रविशंकर आरबीआई में आरबीआई में ही थे। 1990 में, 1990 में इन्होंने as a training officer, as a officer RBI join किया था और ये आरबीआई में फिलहाल एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट पे थे। टी रविशंकर के बारे में और एक महत्वपूर्ण बात, ये 2005 से लेकर 2011 तक, 2005 से 2011 तक ये आईएमएफ में भी जो है कंसल्टेंट रह चुके हैं। तो टी रविशंकर बेसिकली आरबीआई से ही हैं, यहाँ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे। अभी इनको बीपी कानूनगो की जगह चौथा डिप्टी गवर्नर बनाया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। ठीक है फ्रेंड्स, तो इससे रिलेटेड सारी जानकारी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, question number three. Okay, question number three से पहले मैं आपको बता देता हूं फ्रेंड्स, हम इस तरह के एजुकेशनल वीडियो बनाते रहते हैं। हमारी कंप्लीट वीडियो लाइब्रेरी, जो मित्र हमारे प्रमोशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारी कंप्लीट वीडियो लाइब्रेरी हमारी website www.motivationalbanker.com पर उपलब्ध है। यहाँ आपको क्या मिलेगा, देखिए यहाँ मिलेंगे आपको वीडियो lectures, टॉपिक वाइज आपको वीडियो lectures मिलेंगे। इसके अलावा जितने भी एग्जाम हुए हैं अभी तक उनके सबके रिकलेक्टेड क्वेश्चंस के MCQ मिलेंगे इसी फॉर्म में, जैसे हम यहाँ एक्सप्लेन कर रहे हैं वहाँ भी पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ दिए हुए हैं। आरबीआई की गाइडलाइन जितनी भी चेंज होती हैं उनसे रिलेटेड सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा हमारी ये बुक है Merit 2022, ये हम एज ए गिफ्ट हमारे सब्सक्राइबर जो पेड सब्सक्राइबर हैं उनको फ्री डाउनलोड की सुविधा दे रहे हैं। करीब 200 प्लस पेज की बुक है जिसमें पूरा कंटेंट हमने दिया हुआ है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। इसके अलावा PDF फॉर्म में 500 से ज़्यादा रिकलेक्टेड क्वेश्चन और दिए हुए हैं हमने। जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस हैं, इसके अलावा कंप्यूटर अवेयरनेस के क्वेश्चंस हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि हर पंद्रह दिन में, हर महीने हम इनको अपडेट करते रहते हैं, नया कंटेंट इसमें ऐड करते रहते हैं। तो कंटेंट कभी पुराना नहीं होगा, एक साल की आपकी वैलिडिटी रहेगी इसकी। ओके, तो एक बार ज़रूर video library को आप चेक कर लें। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं। देखिए, Amitabh Chaudhry has been reappointed as the managing director and chief executive officer of which bank. ये जो फोटोग्राफ में देख रहे हैं ये फोटो है आपकी अमिताभ चौधरी की। ओके, अमिताभ चौधरी जो है इनको MD and CEO reappoint किया गया है। देखिए क्वेश्चन अगर देखेंगे रीअपॉइंटमेंट क्यों, रीअपॉइंटमेंट क्यों? क्योंकि ये फिलहाल भी इस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। तो नाम आपको समझ में आ ही गया होगा किनकी बात कर रहा हूं मैं। अमिताभ चौधरी हैं एक्सिस बैंक के एमडी एंड सीईओ। कब से हैं? एक जनवरी 2019 से। ओके, तीन साल के लिए इनका अपॉइंटमेंट हुआ था, तो 31 दिसंबर 21, 19 20 21, थ्री इयर्स हो गया ना। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को इनका टेन्योर कंप्लीट हो रहा है। तो एक्सिस बैंक ने इनको रीअपॉइंट किया है, रीअपॉइंट किया है फिर से तीन साल के लिए, यानी फर्स्ट जनवरी 2022 से 31/12/2024 तक के लिए इनको रीअपॉइंटमेंट के लिए भेजा है आरबीआई को। आरबीआई जैसे अप्रूवल दे देगी तो ये कंटिन्यू कर जाएंगे। ठीक है, अमिताभ चौधरी के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूं, 2019 में जब इनको एक्सिस बैंक का एमडी एंड सीईओ बनाया गया था, उससे पहले ये HDFC स्टैंडर्ड लाइफ के एमडी एंड सीईओ थे। तो अमिताभ चौधरी बड़ी पर्सनैलिटी हैं, बैंकिंग में जाना माना नाम है। HDFC स्टैंडर्ड लाइफ के एमडी एंड सीईओ थे। 2019 में इनको एक्सिस बैंक का एमडी एंड सीईओ बनाया गया तीन साल के लिए। इनका टेन्योर 31 दिसंबर 2021 को खत्म हो रहा है, इसलिए इनका आरबीआई को प्रपोजल भेजा है रीअपॉइंटमेंट के लिए। आरबीआई जैसे ही अप्रूवल दे देगा तो 1 जनवरी 2022 से मतलब ये कंटिन्यू कर जाएंगे 2024 तक। ओके, तो ये जानकारी थी आपको अमिताभ चौधरी के बारे में। ओके फ्रेंड्स, आगे चलते हैं दोस्तों। हमारी कंप्लीट video library हमारी website W W W dot motivational banker dot com पर उपलब्ध है। इसके अलावा हमारा एक Telegram चैनल है, एक नहीं दो Telegram चैनल हैं, दो अलग-अलग Telegram चैनल हैं। JAIIB के लिए सेपरेट चैनल है और Pre Promotion के लिए अलग Telegram चैनल है। आप निश्चिंत रहें, इस पे हम रेगुलर क्वेश्चंस डालते रहेंगे आपके एग्जाम तक, दिसंबर तक, मार्च तक, जब भी आपके एग्जाम होंगे क्वेश्चंस डालते रहेंगे। और ये क्वेश्चन इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो ज़रूर हमारे Telegram चैनल से जुड़ जाएं, दोनों का, JAIIB का भी और Pre Promotion का। आप JAIIB की तैयारी कर रहे हैं तो JAIIB का ज्वाइन कर लें और Pre Promotion की तैयारी कर रहे हैं तो Pre Promotion का Telegram चैनल ज्वाइन कर लें। मैं डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक दे दूंगा। ओके, Thank you friends for watching this video. आप हमारे वीडियोज को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं दोस्तों के साथ, उनको थम्स अप करते हैं, उसके लिए टीम Motivational Banker आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करती है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और अगर पहले से चैनल पे सब्सक्राइब हैं तो बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे और आप हमारे साथ जुड़े रहें, हम आपके साथ जुड़े रहें और इसी तरह से अच्छा कंटेंट हम शेयर करते रहें। So thank you very much for joining this channel. Thank you.